Samrat Choudhary चाहते हैं कि उन्हें उप मुख्यमंत्री वाला आवास मिल जाए और इसमें nitish kumar योगदान दे, nitish kumar आवास को खाली करवाएं। उस पर Tejashwi Yadav का कब्जा है। सरकार गिरी, सरकार नहीं बन गई, लेकिन अभी तक आवास खाली नहीं हुआ है। कई दिन हो गए, कई महीने हो गए, चुनाव था, चुनाव बीत गया, लेकिन अभी भी Tejashwi Yadav और उनके जो भी पार्टी के मंत्री थे उन्हें आवास मिला था मंत्री वाला, उन लोगों ने अभी तक आवास खाली नहीं किया है। Samrat Choudhary को अभी तक उप मुख्यमंत्री वाला आवास नहीं मिला है। Samrat Choudhary चाहते हैं कि उन्हें उप मुख्यमंत्री वाली सारी सुख सुविधाएं मिले जो औरों के उप मुख्यमंत्री रहते हुए मिलती थी। Samrat Choudhary उप मुख्यमंत्री के आवास के लिए लगातार प्रयास कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि उन्हें उप मुख्यमंत्री का आवास मिले, लेकिन Tejashwi Yadav ने अभी तक आवास को खाली नहीं किया है। इसको लेकर Bihar की राजनीति जो है वो खूब गर्म हो रही है। Bihar में ऐसे ही गर्मी है, लेकिन Bihar की राजनीति ने और गर्मी को बढ़ा दिया है। चर्चा हो रही है कि आखिर उस आवास को तेजस्वी कब खाली करेंगे। इसी तरीके से जब 2015 में Tejashwi Yadav उप मुख्यमंत्री बने थे और 2017 में जब आवास खाली करने की बारी आई तो ना ना करते करते Tejashwi Yadav ने आवास खाली किया था कई महीनों के बाद। फिर उसी तरीके से वो रंग देखने को मिल रहा है। Tejashwi Yadav आवास अभी खाली करने का नाम नहीं ले रहे हैं। हालांकि जब इधर nda की सरकार गिरी थी उस वक्त जो जो आवास खाली नहीं हुए थे उनको नोटिस चला गया था। उनको इस बात का नोटिस गया था कि अगर आप इतने दिन के भीतर आवास खाली नहीं करते हैं तो फिर आपको इतने रुपए का जुर्माना देना पड़ेगा। उसमें रेणु देवी थी, विजय सिन्हा थे, काफ़ी लोग थे, सभी के अंदर नाराज़गी थी, सभी अपनी नाराज़गी व्यक्त कर रहे थे और जो नया आवास उन्हें मिला था उस आवास को जाकर उसकी दुर्दशा दिखा रहे थे कि देखिए कितनी गंदी दुर्दशा है, हम यहाँ कैसे रह पाएंगे, और तमाम चीज़ों को दिखा रहे थे। और उसके बाद भुगतान भी करना था, लाखों रुपए का भुगतान करना था। तमाम जो नेता थे भाजपा के वो आग बबूला हो गए थे। लेकिन अब जब nda की सरकार बनी है तो rjd के कोटे से जो मंत्री बने थे जिन्हें आवास मिला था वो अब तक आवास खाली नहीं किए हैं और उसको लेकर काफ़ी चर्चा है। Tej Pratapyadav भी अभी उसी आवास में रह रहे हैं, Tejashwi Yadav भी उसी आवास में रह रहे हैं। तमाम जो लोग हैं उन्हें अब तक वही आवास मिला है और इसको लेकर काफ़ी चर्चा तेज है कि आखिर ये आवास खाली कब होगा। Samrat Choudhary लगातार nitish kumar से कह रहे हैं कि आवास हमें मिले, उप मुख्यमंत्री वाला आवास मिले, लेकिन अभी तक वो आवास नहीं मिला है। पांच देश रत्न मार्ग जो है वो आवास, वो जिसमें अभी Tejashwi Yadav रह रहे हैं वो उप मुख्यमंत्री का आवास है और उस आवास में samrat choudhary रहना चाहते हैं, लेकिन अभी तक आवास वो samrat choudhary के नाम पर आवंटित नहीं हुआ है। इसको लेकर चर्चा काफ़ी हो रही है कि वो आवास तेजस्वी खाली करेंगे या नहीं।
बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने हमारे साथ और देखते रहे The India Top.